3rd ग्रेड भर्ती 2023 का रिवाइज रिजल्ट अब कुछ ही दिनों में आना है, उस पे मैं थोड़ी आपसे चर्चा करता हूं। यदि आप चैनल पर नए हैं तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को देखने के बाद में लाइक और शेयर भी जरूर कीजिएगा। अब सुनिएगा मेरी बात। लेवल 2 का जो रिजल्ट है ये रिवाइज रिजल्ट आने वाला है और विद्यार्थियों का कन्फ्यूजन है कि प्रश्न चेंज होंगे कि नहीं होंगे। तो मैं एक बात कन्फर्म कर दूं कि रिवाइज रिजल्ट आना तय है, रिजल्ट आएगा दोबारा, इसमें कोई दो राय नहीं है। और रिवाइज रिजल्ट आएगा इसका मतलब तय है कि प्रश्न चेंज हुए हैं, लेवल 2 में प्रश्न चेंज हुए हैं और प्रश्न चेंज हुए हैं तो सीधी सी बात है कि स्कोर कार्ड है वो भी बदलेगा। आपका पहले का जो स्कोर है उसमें परिवर्तन होगा, स्कोर कार्ड भी बदलेगा। तीसरी बात करते हैं कि क्या cut off चेंज होगी। अब आप भी अनुमान लगा सकते हैं यदि स्कोर कार्ड ही चेंज होगा तो, तो cut off में परिवर्तन 100% होगा, इसमें भी कोई दो राय नहीं है। तो cut off में चेंज होगा तो कुछ पॉइंट से जो विद्यार्थी रहे हैं उनका क्या होगा। तो प्यारे मित्रों, जो विद्यार्थी, जो भाई या जो बहन कुछ पॉइंट से रह गए थे और रिवाइज रिजल्ट में यदि वो प्लस आते हैं, कुछ परसेंट डिलीट होते हैं, नंबर बढ़ते हैं घटते हैं, तो अगर वो प्लस में रहते हैं तो 100% वो सिलेक्शन की दौड़ में आएंगे, इसमें भी कोई दो राय नहीं है। और अब मैं बात करता हूं कि चयनित अभ्यर्थियों का क्या होगा। चयनित साथी जो हैं मेरे भाई और बहन, जिनका पहले इसमें चयन हो चुका है, उनका क्या होगा। तो सुनिएगा, जो भी चयनित साथी हैं अगर वो कुछ पॉइंट से बाहर होते हैं तो कतई घबराने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आप अगर चयनित हैं, चयनित साथी जो भी हैं, यदि कुछ पॉइंट से वो रह जाते हैं तो उन्हें बाहर नहीं किया जाएगा। ये सरकार में मंत्रणा चल रही है, गवर्नमेंट भी ये चाहती है कि जो चयनित अभ्यर्थी हैं वो कतई बाहर नहीं निकले। तो जब कुछ पॉइंट से वो रह जाएंगे और जो पीछे कुछ पॉइंट से रहे हैं विद्यार्थी, वो अभ्यर्थी आगे आएंगे, तो सीधी सी बात है कि उन विद्यार्थियों को बाहर निकलना पड़ेगा। हो सकता है उनको एक बार के लिए अस्थायी बाहर भी कर दिया जाए, लेकिन सरकार इस पे मंत्रणा कर रही है। वो सरकार भी ये चाहती है कि कभी आपको बाहर नहीं किया जाए, आपका भी कोई ना कोई समाधान ज़रूर ढूंढा जाए। तो इसका समाधान ज़रूर ढूंढा जाएगा। और अगर आप बाहर होते हैं और वो विद्यार्थी शामिल होते हैं तो ज़रूर आपके लिए अलग से अतिरिक्त पोस्ट सर्जित की जाएगी, इसमें भी कोई दो राय नहीं है। आपको किसी भी हालत में बाहर नहीं किया जाएगा। आप सेवा दे रहे हैं, आप सेवा देते ही रहेंगे, बस अपना विश्वास बनाए रखिएगा। आपके साथ गलत सरकार नहीं करेगी।
और यदि आपको बाहर करती है तो आपको अतिरिक्त पोस्ट के साथ, वो अतिरिक्त पोस्ट जो और सर्जित की है उनमें आपको पोस्टिंग दी जाएगी। यदि सरकार आपके साथ ऐसा ले लेती है कि आपको बाहर ही करेगी तो आपके लिए न्यायालय का दरवाज़ा खुला है, आप बेझिझक वहां पे स्टे लगा सकते हैं। फिलहाल सूचना यही है कि लेवल टू में जो विद्यार्थी चयनित हैं, जो अभ्यर्थी चयनित हैं, उनके साथ गलत नहीं किया जाएगा। सरकार इस पे मंत्रणा कर रही है। प्यारे मित्रों, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को देखने के बाद में लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई सूचना के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, राम राम सा।